असलाम लिक्वाइबन दिस्टी से जान वर्कम ट्रावलाग नुमर 10 आज मैं शाहिद कुछ की नेविगेटर बस पर ट्रावल कर रहा हूं यह जो आप बस लेख सकते हैं बहुत ही ज्यादा बीटुफल बस है इसकी मुझे बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आहीं थी के लिपर अब बस लेख आए तो शाहिद कोच की यह जो सर्विस है पाकिसान में सबसे मदब सवाद वली साथ पर अच्छी सर्विस प्रसिक राची दोहर फैसलबास आएगा पोईटा अगर आप इंशावर में जाना चाहिए तो इनको प्रैपोर करें अभी डिडेयर रिवीवी दे आगे कंटिनू करने से पहले हम आपको पाकिस्तान की सबसे ब्यूटिवल बस का एक स्टीरिया दिखाना चाहूंगा फ्रेंट और बैक साइड से के बस देखने में कैसी लगती है तो आप यह पहले सिनेमाटिक शोर्स देखें और ट्रावलो का आगे कंटिनू करते हैं करते हैं करते हैं इस दिजाइन के वज़ाथ से बस पाकिसान की सबसे यूनीक तरीन बस लगती है और मोटर बेगे या थाल कारी हो थे सवाज मिलिए अगर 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 आप देखे तो यह पाकिसान की को बस लगे रही होती इतनी ब्यूटूफुल बस है यह वाला इसका डिजाइन जो है ना इस बस को पाकिसान की सबसे अट्रेक्टी बस में यह शायद कुछ का टिक्टिंग बूत है जो कि लाहूर में सिटी टर्मर में मौझूद है इनका एक टर्मर लाहूर में बती चोप पे मौझूद है पहले वहां से बसी जाती है उसके बाद यह जो आप टर्मर देख रहे हैं यह इक सरकारी टर्मर यहां पे बहुत तरह की बस कमपनिज मौझूद होती है तो यहां से आप देख सकते हैं कि लाहूर तो सवाद के लिए अगर आपने जाना हो तो आप यहां से टिकेट पचेस कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं बेतहाशा बस्स खड़ी हुई हैं तो हमारी बस्स है वह भी आनी है इससे पहले एक और यूटॉंग की बस जा रही है सवाद के लिए आप अधाइम यह शायद कोच की तरह से आपको मल्टिपल बस्स देखने को मिली हैं जो कि सवाद के लिए रवाना होती है तो इससे आप अंदाजर लगा सकते हैं कि इनकी बस्स की कितनी डेमांड है यह देख सकते हैं एक और जो बस है यह हमारे साथ ही घड़ी हुई है य यह आप देख सकते हैं इसका नाम गोल्डन ड्रेगन नविगेटर बस है तो यह एक ड्रेगन की तरह की बस है तो बसका टिपार्च दस बज़े इस बसका जो फेर है वो जिस फिफ्टीन हंड़ है जो कि आइधिंग सो एक नॉमर फेर है एक जसिवाइबल फेर है 100% मैरिट पेर ले रहे हैं क्योंकि एट आवर्स की जर्नी है तो उससे साब से यह फेर टोटली आप इसली पेर कर सकते हैं इसके बाद अगर आप देखें तो लाहोद एसलामबाद के लिए जो बिजनस क्लास बसी होती है उनका जो फेर है वो 1400 से लेके 3600 तक है तो इससे साब से यह किसी भी तरह ज्यादा नहीं है तो बस के टिपार्चक का टायम हो चुका है काफी प्रसेंजर्स बस के अंदर बोर्ड हो रहे हैं तो चलें बस के अंदर जाके बाकी विच्छर्स आपको दिखाता हूँ कर गुंग थे बस में आच ऑई बस अब देख सकते हैं बस काफी लक्जरी है इसकी सिर्ष हुआ है यज गॉल्ण के लासकी बस है इसकी रूप भी ओओभर किया गॉल्ण केिल्ण के तो बस देखने में काफी प्यारी है यह इसका डिपार्चर टाइम जो है लाहों से दस बज़े है अभी आपको डिटेल में इसकी तमाम चीज़ों का रिवु देता हूं एंड बस का रिवु करते हैं फर्स्ट फॉल जब बस जाते हैं तो इसके अंतर यूनीक चीज़ है वह इसका ड्रावर कैबन है इसके अदर आपको यह 17 इंच का टैच डिस्प्ले भाद घो को देखने को मिल जाता है जिसके परर डिगीट बस को कंडोग कर रहरा होता है तो इसके बस जयाद है और सेजीन यॉरु 3 दwasser होगा है तो मधिस के पर нуहुंचे बसके में उखने के दिशेघना जिसको में पाकिसन में मुझे जाके इतना यूनिक इन्वार मर नहीं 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 जितना ड्रैगन की इस बस में मुझे जाके मिला तो इसका जो इंटे तरफ बहुत ही ज्यादा कमाल कहा है इस बस के जो गॉल्डन डेवर इनकी नेविगेटर बसिस है यह जो कंपनी के तरफ से आती है ज्योंकि स्टैंडर्ड तो यह कंफर लेवल यह बहुत ज्यादा देते हैं मतलब सेंजर के लिए अराम दर सर्फर इनकी पराय और्टी है तो यह आप देख सकते हैं इसके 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 डूसरे मॉडर्स हैं उसमें आपको 53 सीट तक का भी ऑप्शन देखने को में जाता है तो ह इसके इसके सीट के कर्या आपको एकजम्पर इससाहर समय और आपके आप ने पाकिसान में कभी ब्रैव बिस्केट को में खाया होगा उसका जो क्लर होता है वह ऐसी सीट का करे तो यह आप देख सकते हैं काफी लैविश मॉडर्न अबडियेटिट इन्टीर है इससी पक्र पराल आपको एक कपने देखने को मेरता है एक competition को मेरती है बांस्यां गाल और लौंज को देखने को मेरता है तो इसके top पे आप देख सकते है नेविदिगेटर की branding है उसके नीचे गॉडन ड्रएगर हो इसके निका हुआ है एंड अभी हमारा स्टे हो रहा है कलर कहार की सर्विस एरिया पे यहां पे आप देख सकते हैं अभी आपको दिखाता हूं यहां पे इतनी ज्यादा बसे सगड़ी हुएं यह हमारी बस है इसके साथ ही जो हमारे साथ चली थी वो बिजनेस क्लास की इमकी बस ही वो भी आ सबसे ज्यादा एट्रैक्टिव बस है इसका डिजाइन बहुत एफिशन्ट है आप देख सकते हैं मतलब यहाँ पे काफी बसे हैं यहाँ पे मैंने डायवो की योटोंग की जो सिंपल वाली है इसके लावा डबल क्लास योटोंग बसे आप बसे पे देखें लेकिन जो इसका विवा आणा वो किसी भी बस का नहीं है और इसका जो मतलब उन्चाई है बस की वो काफी ज्यादा है तो यह सबसे ज्यादा विजिबल बस होती है जो आप रोड पे इसको देखते हैं तो यह अब देख सकते हैं इस टाइम पोने एक बज रहे हैं यहां पे काफी ज्यादा राश है कलरगार के सर्विस एरिया पे तो यहां पे 15 मिंट का स्टोप है मोर्टरवेग आप यह देख सकते हैं हमारे साथ साथ यह वजी बस जा रही है मदब दोनों बहन बैट जिसंवा जा रहे होते हैं तो अभी हमारा यहां पर इसलामबाद के मोर्टरवेग पहुंच चुके हैं जो कि एक्जिट करेंगे भी अब हम गामजन है इसलामबाद के बाद पिशावर वाली मौटरवे की तरफ तो यह आप देख सकते हैं इस तम यहां पर काफी संसान महोल है यहां पर कोई भी गाड़ी आपको नहीं आ रही है कि हमारी नेविगेटर के बस रही है इसके साथ एक शायद कुछ की यह टॉंग जा रही है तो और इसके लावर कोई बस नहीं हो आप देख सकते हैं सामने मारी बस रहा रही है पस का रिफ्रेश्म बॉक्स हमें दे दिया गया है यह आप देक सकते हैं यह काफी बूटिफल बोक्स है इसको गोल्ड कलास लिगा हूं इसको अन्बॉक्स करते हैं भी इसके यह बाक सार्ट पर देख सकते हैं नमबर सुगरा है अगर आपने कौल करनी हो तो यहां पर जो साथ आपको दिखने हों Aww sometimes आपको साथ आपको ने देखने को मिलती है चोद आपको च्यूटा किसे च्छ साय एक मेवकड देखने को मिल जाता है इस के साथ आपको to Reality को ने प 시대 साथ तो अगरी दिखने को मैए जाती है जो कि शायद कोच की अगेन अच्छी चीज ही है कि आपको ये टिन पैक पोवाइड करते हैं जो कि मैंने किसी भी आई थिंग सो बस कंपनी में नहीं देखा वो आपको कप्स में पोवाइड करते हैं इवन क्यों कनेक्ट भी आपको कप में पुवाइट करती है तो इतना जादा फिर चार्ज कर दिया लेकिन इनकी अच्छी चीज़ अब बात करते हैं अब बात करते हैं फ्री वाइफाई की तो यहां भी भी शायद कोछ ने हमें डिसपॉंट नहीं किया इस बस के अंदर हमें जोंग की 4G devices देखने को मिलती हैं जो कि माइफाई devices होती हैं इसमें आप उसका बटन ओन करना होता है इसमें डिवाइस देखने को मिलते हैं आप देख सकते हैं स्पीड कितनी ज्यादा आ रही है यहां पर भी शायद कुछ पैसे नहीं बचा रही है इन्हों ना तो लिमिटेड नेट परवाइड किया है इसके बास स्पीड भी काफी जयदा है आपने यूट्यूब पर सर्फ इसको मैं एप्रिशेट करना चाहूंगा मतलब यह आपको एक मुकंबल पैकेज परवाइड कह रहे हैं यह सीट टेस्ट मैंने एप डाउनलोड भी किया है तो यह देख सकते हैं यहां पर कितनी स्पीड आ रही है तो यह अच्छी चीश है इनकी तर से अच्छी तरह नहीं करें यह दो यह दो आपको अपनी नेविगेटर की बसेज में वीड़ा ओन डामाश सिस्टम में कैसा कॉंटेंट पर वाइड करेती है क्या यह लिमिटेड है शायद कोच की इन बसीज में बस पैट के टैबलेट यूज किये गया है जो कि मैं आपको ब अच्छी किया है तो यह इसके निए कॉंटेंट भी ज्याद है और इनके टैब अच्छी तरह वाग कर रहे हैं बसके देख सकते हैं आपको में व्यू दिखाता हूं कि जितनी बी सीर्स हैं तमाम के तमाम चैरे है कोच के सवात वाली टैनल में पहुंच चुके रिजा गट रोट पर मौझूद है और इनका टैनल में तो बी होनेस बहुत ब्यूटिफुल है अब इस बड़ा में आपको दिखाऊंगा मदर इसका व्यू कैसा आथा यह पहाद के साथ ही इसको बनाया है तो जो हमारा साथ बस आई थी भी पहुंच चुकी है तो यहां देख सकते हैं मैं मैं फैसलबास से आया ता तो वहां पे बहुत ज्यादा गर्मी थी तो अभी हम पहुँच जाओं तो यहां पे अच्छा थंडा मौसम है काफी ठंड है यह सामने अब देख सकते हैं यह इनकी मॉस्क है बस इसके जो मदब बेस बनी हुए है जाब वो पाक होती है उसके साथ ही यहां पर मस्डिद है तो अभी हम यहां पर नमास पढ़ेंगे सवात में पहुँच चुका हैं तो भी हमास आज मेरा एक्सपिरेंस काफी अच्छा रहा है फरस्ट आम ट्रावल कर रहा हूं यह बचपन से मेरी यह फिवर्ट बस करनी है यह हमारे सीटी से इनकी डायवो भी अच्छ में 16 बस चलती थी तो मैं देखता था तो मेरी यह विश आपको नीन बहुत मज़े कियाती है इसका बाद यहां पर बस जो है एक्स्टीजर से बहुत कमाल किया है इसका फिर जो है वह भी नॉमर है इस बस के अंदर आपको बहुत एची टाना ट्रीट किया जाता है बहुत इच्छी सर्फिस रिपाइट की जाती है तो मैं तो यह क्वित जो बस सर्फिस है इसको मैं गिया एक्स्फिस के भी अच्छी सर्फिस रिपाइट कह रही है नो बहुत जादे साफ सुत्री है जो दूसरी बस कमप्राइब्ली नाम की बड़ी बस कमनी हुए लगिन इस बस कम्परी में लेकर बाकी करमिशं में नहीं है कुछ पकिस्तान की इंशाला नेक्स्ट्रीयर्स में बहुत ही ज्यादा सुक्सेस्फूल सर्विस रेगी पहले भी कामया परी है तो इनका जू पुर्प्राइट्व है वो बहुत है आप के साथ कोप्रेट करते हैं कवी तमीज़ा तो शायद कोश गुल्ड वाइक की पिट आप तो इन्शाल्ट जब भी मैं सवात आँगा मैं इन पे ट्रावल करूंगा आगे काफी वीडियो गिलेगे आ रहा हूँ ठेंक्स वाचिंग